हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत करती हूँ एक बार फिर से मैं अपने YouTube channel study with Chandra में। बच्चों, आप सभी कैसे हैं? आशा करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ और अच्छे होंगे। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, ये है पार्ट सात, rasoi ghar, जो आपकी बुक है ना फर्स्ट क्लास की रिमझिम, उसका सातवां पार्ट है ये rasoi ghar. तो rasoi ghar की कविता जो है वो आज हम पढ़ेंगे, तो आप ध्यान से समझेंगे और सुनेंगे। उससे पहले एक ज़रूरी बात, यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे मेरी आगे आने वाली वीडियो का आपको टाइम से नोटिफिकेशन मिल जाएगा। और अगर वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक भी ज़रूर किया करें और शेयर। तो आइए शुरू करते हैं rasoi ghar का पाठ। सबसे पहले आप जो चित्र देख रहे हैं ये है rasoi ghar का चित्र। यहाँ पर देखेंगे ये अलमारी है और अलमारी में देखो ये घड़ा रखा है, ये मर्तबान, ये बोतल, ये दो थालियाँ, ये कड़छी, ये ग्लास है और ये कटोरी है। और ये है आला, आला बोलते हैं छोटी सी अलमारी जो इस तरीके से बनी होती है, इसमें रखा हुआ है लैंप। और ये है छींका, इसको बोलते हैं छींका। गांव में क्या करते हैं, ये ऐसे रस्सी बांध देते हैं इस तरीके से और ऐसे एक छोटा सा जाल बुन देते हैं उसके ऊपर। ये देखो ये बर्तन रखा हुआ है मिट्टी का, इसमें घी या कुछ ऐसा सामान रख देते हैं जो कि कुत्ते या बिल्ली ना खा पाएँ। उसके बाद अब नीचे देखते हैं चित्र में क्या दे रखा है, ये आपकी बुक में है, ठीक है। ये देखो ये गैस है और गैस पे ये चूल्हा है, चूल्हे के ऊपर तवा रखा है और ये चूल्हा है, इसके ऊपर मम्मी, ये जो बच्चे की मम्मी है ये दाल बना रही हैं, ठीक है। और ये है ड्रम, ठीक है, जिसमें इन्होंने कुछ ज़रूरी सामान रख रखा है। और ये टोकरी, टोकरी में आलू रखे हुए हैं, ये बाल्टी में पानी है, ठीक है। इसके बाद देखते हैं ये प्लेट, प्लेट में कुछ कड़छी चम्मच रखी हुई हैं, ये लोटा, ये दो ग्लास हैं और ये पानी करने वाला बर्तन, ये कटोरी और ये कढ़ाई, कढ़ाई में कटी हुई सब्जियां रखी हुई हैं, ये बना कर रखी हैं मम्मी ने सब्जियां इस बच्चे की। और ये है आटा मड़ा हुआ रखा है परात में, और ये बेलन, ये चाकू, ये चिमटा, ठीक है, और ये चकला है, ये बेलन है जिससे कि रोटी बेलते हैं। उसके बाद अब देखते हैं और क्या है। यहाँ देखो ये है खिड़की, और खिड़की से बाहर देखो ये छोटी सी प्यारी सी बिल्ली आप देख रहे हैं ना, ये अंदर की तरफ झांक रही है। और, और क्या है इस चित्र में, ये एक तौलिया टंग रही है, ये दो मर्तबान हैं, ये खिड़की है लकड़ी की जिसके अंदर कुछ रसोई का ज़रूरी सामान रखा हुआ है।
उसके बाद ये देखो, ये टोकरी है, टोकरी में सब्जी रखी है, घिया, टमाटर, गोभी और ये पालक। ये जो दादी माँ हैं, दादी माँ क्या देख रही हैं? ये शीशा देख रही हैं। क्या देख रही हैं दादी माँ? ये शीशा देख रही हैं। उसके बाद ये देखो, ये आपको दिख रहा है ना, अंगीठी, अंगीठी रखी हुई है, इसमें आग जलाते हैं और खाना पकाते हैं। इसके ऊपर यहाँ बर्तन रखते हैं और यहाँ पर ये देखो, ये चूहा बैठा हुआ है ना, देखो इसके अंदर जहाँ ये चूहा बैठा हुआ है ना, इसी जगह पर आग जलाते हैं और ऊपर ऐसे इस पे यहाँ पर बर्तन रख देते हैं और खाना बनाते हैं। ठीक है, फिर उसके बाद ये नीचे ये देखो, ये जो बच्चा है ये क्या कर रहा है, ये चावल साफ कर रहा है, चावलों में से कंकड़ निकाल के बाहर फेंक रहा है और साफ साफ चावल एक तरफ कर रहा है। ये पानी रखा है बाल्टी में, ये मग्गा, ठीक है, और ये कुछ बर्तन पड़े हुए हैं यहाँ पर साफ करने के लिए। तो ये था rasoi ghar. ठीक है, आप भी तो अपनी मम्मी के साथ कुछ ना कुछ काम करवाते हैं ना rasoi ghar में। जब आपकी मम्मी कहती हैं कि पानी ले आओ या कुछ भी काम छोटा मोटा कुछ तो करवाते हैं ना आप सभी। तो चलिए अब पढ़ते हैं rasoi ghar की कविता। सभी बच्चे ध्यान से सुनेंगे और उसको पढ़ेंगे। आज rasoi ghar की खिड़की मुन्ना मुन्नी खोल रहे हैं। अंदर देखा चकला बेलन चाकू छलनी बोल रहे हैं। ये देखो, ये बेलन, ये चकला और ये बेलन, ठीक है, ये दोनों क्या कर रहे हैं, बोल रहे हैं आपस में। ठीक है, फिर से एक बार सुनेंगे। आज rasoi ghar की खिड़की मुन्ना मुन्नी खोल रहे हैं। अंदर देखा चकला बेलन चाकू छलनी बोल रहे हैं। मैं चाकू सब्जी फल काटूं, टुकड़ा टुकड़ा सबको बांटूं। गाजर मूली प्याज टमाटर, छीलो काटो रखो सजाकर। एक बार फिर से पढ़ेंगे। देखो ये देखो, ये चाकू और ये, ये तो है चाकू काटने वाला, और ये है जो छीलनी होती है ना, मतलब इससे क्या करते हैं, छिलके उतारते हैं। जैसे खीरा, मूली, गाजर, आलू, इसके छिलके उतारे जाते हैं और इससे काटा जाता है। ठीक है, फिर से सुनेंगे। देखो एक बार। मैं चाकू सब्जी फल काटूं, टुकड़ा टुकड़ा सबको बांटूं। गाजर मूली प्याज टमाटर, छीलो काटो रखो सजाकर। उसके बाद अगला, गोल चांद सी हूँ मैं थाली, बज सकती हूँ बनकर ताली, मुझ में रोटी सब्जी डाली और सभी ने झटपट खा ली। ये देखो, ये थाली है और ये कटोरियाँ। ये थाली बोल रही है, क्या बोल रही है फिर से सुनो। गोल चांद सी हूँ मैं थाली, बज सकती हूँ बनकर ताली, मुझ में रोटी सब्जी डाली और सभी ने झटपट खा ली। आप इस कविता को फिर दोबारा से वीडियो को आराम से चला करके एक दो बार सुनेंगे और पढ़ेंगे तो आपको ये याद हो जाएगी। अब करते हैं इसकी एक्सरसाइज। कुछ और काम। अब देखो क्या काम है। मैं चाकू हूँ, ये चाकू है। मैं सब्जी, क्या करता है चाकू, बताओ बताओ क्या करता है। मैं सब्जी काटता हूँ, काटता ऐसे लिखेंगे, काटता, फिर लिख देंगे हूँ ऐसे, ठीक है। मैं सब्जी काटता हूँ। उसके बाद अगला, अगला देखो क्या है। हम, इसके बारे में बताना है आपको, ये क्या है। हम चकला बेलन। यहाँ पर देखो दो खाली स्थान दे रखे ना, एक ये और एक ये, तो हम इसमें भरेंगे, लिखेंगे इसमें हम चकला, यहाँ लिखेंगे, एक सेकेंड, यहाँ लिखेंगे चकला, च क ला, चकला, ठीक है। और ये क्या है, बेलन, यहाँ लिखेंगे बेलन, बेलन है, ठीक है। ये हो गया। अब हम बेलते हैं, क्या बेलते हैं ये दोनों, रोटी। क्या बेलते हैं, रोटी। हम बेलते हैं रोटी। उसके बाद अगला, मैं, ये क्या है बताओ, ये है छलनी। मैं छलनी हूँ, तो यहाँ लिखेंगे छ ल, एक सेकेंड, यहाँ लिखेंगे छ ल नी। मैं छलनी हूँ और मैं क्या करती हूँ, मैं चाय छानती हूँ। आपकी मम्मी भी छलनी से चाय छानती है ना, देखा है आपने कभी किचन में, ठीक है। अब देखो ये क्या है, ये है थाली, तो हम लिखेंगे मैं थाली हूँ, यहाँ लिखेंगे थाली, हूँ, मुझमें खाओ। क्या खाओ बताओ, क्या खाओगे आप इसमें? खाना। क्या खाएंगे? मुझ में खाओ खाना, ऐसे लिखेंगे खाना, मुझ में खाना खाओ। ठीक है, अब ये देखो ये क्या है, ये है छीलनी। मैं छीलनी हूँ, मुझसे छिलका, क्या लिखेंगे? छीलो, मुझसे छिलका छीलो। ठीक है, तो अब इसके बाद अगला क्वेश्चन, सही गलत। आपको सही के आगे सही जो वाक्य है, ये जो वाक्य दे रखे हैं, सही के आगे सही और गलत के आगे गलत का निशान लगाना है। जैसे कि पतीला चूल्हे के नीचे है, तो आपको ये जो रसोई घर का चित्र हमने सबसे पहले दिखाया था यहाँ पर, ठीक है, इसमें से आपको देख करके सही गलत के निशान लगाने हैं वाक्य को पढ़कर। तो सबसे पहले क्या था? पतीला चूल्हे के नीचे है, तो बताओ देख करके पतीला चूल्हे के नीचे है। देखो यहाँ, ये देखो कहाँ है पतीला, पतीला तो चूल्हे के ऊपर है। ठीक है, तो यहाँ कौन सा निशान लग रहा है? यहाँ लग रहा है गलत का निशान। ठीक है, तो चूहा अंगीठी के अंदर है। जी हाँ सही, क्योंकि हमने जब चित्र देखा था तो चूहा कहाँ था? अंगीठी के अंदर था ना। और टोकरी में आम रखे हैं, आम रखे थे कोई टोकरी में? नहीं, टोकरी में क्या रखी थी? सब्जियां। चलो देखते हैं क्या रखा था टोकरी में। ये देखो यहाँ देखेंगे टोकरी में क्या रखी हैं, ये रखी हैं सब्जियां। तो हम उसको क्या करेंगे, हम करेंगे उसको गलत कि टोकरी में आम रखे हैं, नहीं, टोकरी में तो सब्जियां रखी हैं। और अक्षय चावल बीन रहा है, ये तो एकदम सही है। जो अक्षय है वो चावल साफ कर रहा था, उसमें से कंकड़ बीन रहा था। उसके बाद माँ खाना बना रही है, तो ये तो सही बात है। आले में लालटेन रखी है, ये भी सही बात है, क्योंकि हमने जब देखा था तो आले में देखो लैंप या जो लालटेन जिसको बोलते हैं वो रखा हुआ था। दिखाएं आपको कहाँ पर है, ये देखो यहाँ पर रखा है ना। ठीक है, तो अब यहाँ पर लगाएंगे हम सही का निशान कि आले में लालटेन रखी है, सही। दादी किताब पढ़ रही है, नहीं, दादी तो शीशा देख रही है, तो आप यहाँ गलत का निशान लगाएंगे। फिर सुहानी खिड़की से झांक रही है, सुहानी झांक रही है खिड़की से, बताओ कौन झांक रहा था? खिड़की से तो बिल्ली झांक रही थी, ये देखो ये झांक रही है ना बिल्ली। ठीक है, तो आप वहाँ पर क्या लगाएंगे? गलत का निशान लगाएंगे। क्या लगाएंगे? गलत का निशान। ठीक है, अब अगला क्वेश्चन, काम ही काम। क्या है? काम ही काम। यहाँ क्या काम हो रहा है? गोला लगाओ। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं ना क्या काम हो रहा है, जो काम सही हो रहा है आप उस पर भी गोला लगाएंगे। तो यहाँ सेकना, बेलना, तलना, बताओ कौन सा काम हो रहा है? यहाँ हो रहा है तलने का काम। तो आप क्या करेंगे, इस पे गोला लगाएंगे, तलना। ठीक है, उसके बाद है अगला, किस किन से काटोगे। ठीक है, तो आप ये देखो किन से काटोगे, क्या क्या है यहाँ पर देखो, किन से काटोगे। ठीक है, चाकू है, सिलबट्टा है, छीलनी है, लहसुन है, दाव, कैंची, हथौड़ा, गुलेल, ठीक है, और ढक्कन। तो जिन जिन से आपको काटना है उन पर आप सर्कल लगाएंगे, गोला लगाएंगे। तो चाकू से भी हम काटते हैं गोला। ठीक है, पहसुल, ये है पहसुल, इससे भी सब्जी काटी जाती है। ठीक है, जो इसका ये हिस्सा है ना, ये इस हिस्से को यहाँ ऐसे मोड़ दिया जाता है और यहाँ पर सब्जी रख दी जाती है और ये हिस्सा सब्जी को काट देता है। और ये है दाव, दाव से भी हम सब्जी काटते हैं, या इसका हैंडल है, इसको पकड़ो और यहाँ से सब्जी काट दो। ठीक है, और ये है कैंची, कैंची से क्या होता है, कैंची से कपड़े काट सकते हैं हम। ठीक, बाकी अब सिलबट्टा तो मसाला पीसने के काम आता है, और जो ये छीलनी है ये पेंसिल छीलने के काम आती है, सिलबट्टा मसाले पीसने के काम आता है। ठीक है, और हथौड़ा कील ठोंकने के काम आता है, गुलेल पत्थर मारने के काम आती है, जैसे छोटा सा कंकड़ लिया, यहाँ फंसाया और फेंक दिया, और ढक्कन ढकने के काम आता है। तो हमें तो गोला किस पे लगाना था, जिनसे हम काटते हैं। ठीक है, अब किससे क्या काटोगे, अब एक एक्सरसाइज की और है, किससे क्या काटोगे। तो कपड़ा है, आम है, बैंगन है, कागज, रस्सी, सेब, गन्ना। ठीक है, तो यहाँ नीचे दे रखा है कैंची से। तो कैंची से आप क्या क्या काटेंगे बताओ, कैंची से क्या क्या काटोगे? कैंची से आप काटोगे पहले तो ये कपड़ा और कागज और रस्सी। ठीक है, तो आप इनको लिखोगे इस कॉलम में। क्या काटोगे? कागज, ठीक है, कपड़ा और रस्सी। ठीक, ये तो काटोगे आप कैंची से, ये लिखा हुआ है कैंची। और चाकू से क्या क्या काटोगे आप, तो अब देखते हैं चाकू से क्या क्या कटेगा। चाकू से कटेगा आम, बैंगन, सेब और गन्ना। ठीक है, तो इन चारों चीज़ों के नाम हम लिखेंगे अपने कॉलम में। तो क्या है? सेब, आम, बैंगन और गन्ना। ये काटेंगे हम चाकू से। ठीक है बच्चों, तो ये हो गई आपकी एक्सरसाइज। तो कैसी लगी आपको वीडियो और रसोई घर की कविता? आशा करती हूँ आपको अच्छे से समझ में आई होगी। तो अब आप वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर कर दें।